हाय एवरीवन, आज के वीडियो में हम ऑटो लेवल से एक्सकेवेशन वर्क का लेवल देना सीखेंगे, जो कि लाइव वीडियो होगी। आप वीडियो अंत तक देखिएगा। सो दोस्तों, सबसे पहले हम RL पे इस स्टाफ को रख के एक रीडिंग पढ़ेंगे, ठीक है। सो हम RL के पास चलते हैं। दोस्तों हमने जो RL है वहाँ पे ट्रांसफ़र कर रखा है। ओके, सो हम RL के पास आपको लिए चलते हैं। दोस्तों आप देख सकते हैं इधर पाइलिंग का वर्क चल रहा है और ये हमारा RL है। आप देख सकते हैं यहाँ का जो RL है, आप देख सकते हैं यहाँ का जो RL है 205.605 है। ओके, तो इस RL पे हम स्टाफ को रखते हैं और स्टाफ रीडिंग पढ़ते हैं। RL पे हमने स्टाफ को रखा, अब हम स्टाफ रीडिंग पढ़ेंगे, ठीक है। स्टाफ रीडिंग आप देख सकते हैं पढ़ी जा रही है। इधर आप देख सकते हैं पाइलिंग का वर्क चल रहा है। ये पाइलिंग मशीन जो है पाइलिंग का वर्क जो है कंप्लीट कर रही है। ओके, सो दोस्तों RL पर स्टाफ को रख के हमने स्टाफ रीडिंग पढ़ ली है। आइए चलते देखते हैं स्टाफ रीडिंग क्या है। ओके, तो चलिए
कितना माइनस करना है?
एक मिनट, स्टाफ रीडिंग क्या थी?
1.215।
सो दोस्तों हमारी स्टाफ रीडिंग जो है कितना?
1.25 215।
सो दोस्तों हमारी स्टाफ रीडिंग जो है 1.215 आई। ओके, सो अब हम छोटा सा कैलकुलेशन करेंगे। RL मतलब जिस पे हमने स्टाफ रखकर रीडिंग पढ़ी, RL plus reading staff reading minus NTA, यानी कि ये जो हमारा एरिया है जहाँ पे खुदाई हो रही है इसका जो RL है वो हम माइनस कर देंगे। Okay, minus NTA area RL, NTA area मतलब non tower area. Okay, so हमारा वहाँ का RL जो था वो 205.605 था, प्लस स्टाफ रीडिंग हमने कितनी पढ़ी?
1 पॉइंट। सो दोस्तों RL पर स्टाफ रखकर हमने जो स्टाफ रीडिंग पढ़ी वो हमारी 1.215 आई। ओके, उसके बाद NTA area यानी कि नॉन टावर एरिया। दोस्तों आप देख सकते हैं जहाँ पे खुदाई होनी है, जिस लेवल तक खुदाई होनी है, ये हमारा NTA area है जिसको हम नॉन टावर एरिया बोलते हैं। इसका RL जो हमें ड्राइंग से मिलता है उसको हमने यहाँ पे पुटअप किया। अब आप देख सकते हैं पोकलैन जहाँ पे खुदाई कर रहा है, यहाँ का जो RL है जो कि हमें ड्राइंग से मिला है, वह जो कि हमें ड्राइंग से मिला है 205.400, जिसको हमने माइनस कर दिया। सो दोस्तों माइनस करने के बाद 1.402 मीटर आया। ओके, सो दोस्तों हमें इस एरिया पे, सो दोस्तों हमें इस लेवल पर खुदाई कराने के लिए 1.420 रीडिंग पढ़नी होगी। ओके, सो दोस्तों इस तरह से हमें 1.42 की रीडिंग ऑटो लेवल की हेल्प से इस एरिया पर पढ़नी होगी। ओके, सो दोस्तों हम कई जगह स्टाफ को रख कर ये चेक करेंगे कि 1.42 की रीडिंग कहाँ पे आ रही है। जहाँ पे 1.42 की रीडिंग आ जाएगी वहाँ पर हम एक मार्क कर देंगे और पोकलैन वाले को यानी कि खुदाई करने वाले को ये बता देंगे कि हमारा यही लेवल है, उसी हिसाब से वो लेवल करता हुआ आगे बढ़ जाएगा। ओके दोस्तों हर 5 से 6 मीटर के बाद हम खुदाई करने वाले को एक लेवल दे देंगे। ओके, सो दोस्तों उम्मीद है आपका ये टॉपिक क्लियर हो गया होगा। अगर आपको सर्वे से रिलेटेड या सिविल इंजीनियरिंग से रिलेटेड जॉब की नीड है तो आप कमेंट बॉक्स में अपने एक्सपीरियंस के साथ अपना ईमेल सेंड कर सकते हैं। अगर हमारे पास जॉब होगी, अगर हमारे कंपनी में किसी भी प्रकार की जॉब होगी तो हम आपको इन्फॉर्म करेंगे। Okay my dear friend, bye.